हेलो फ्रेंड्स लौकी में धेर सारी न्यूट्रिशियल वैलू होने के बावजूद भी बहुत सारे लोग लौकी खाना पसंद नहीं करते हैं तो आज बनाते हैं लौकी की दो ऐसी डिसेज जो लौकी ना खाने वाले भी मांग मांग के खाएंगे नहीं नहीं ये कोफते नहीं बन रहे हैं बस लौकी को इस तरह से घिस लीजी और इसमें एक चमच नमक डालके इसे साइड में रखती जीए अब मैंने एक कटोरी बेसन में एक चमच हल्दी, एक चमच जीरा पाउडर, एक चमच धनिया पाउडर, एक चमच गरम मसाला एट किया है और अब इसमें थोड़ा सा नमक एट करेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी एट करते हुए इसका एक बैटर बना लेंगे इसका बहुत पतला गुल नहीं बनाना है बस थोड़ा थोड़ा पानी एट करिए और ये एक बैटर बन जाएगा आप देखिए लौकी ने भी पानी छोड़ दिया है इसे इस तरह से निचोर के आप एक पैन में थोड़ा सा ओयल एट करके उसमें एट कर दीजिए और उसे भून लीजिए जब लौकी भून जाए तब उसमें इस बेशन के बैटर को भी एट कर दीजिए अगर इसे नौन स्टिक पर भूनेंगे तो ये चिपकेगा नहीं और इस तरीके से ये किसी भी grease किये हुए tray में set कर दीजिए 10 मिनट बाद इसे cut कर लीजिए और इस तरह से pan में oil लगाके इसे shallow fry कर लीजिए एक side से shallow fry करने के बाद अब इसमें दूसरे side भी oil लगा दीजिए और इसे flip कर दीजिए देखिए दोनों साइट से कितना अच्छा पग गया है इसे आप बच्चों के टिफिन में सौस और चटनी से भी दे सकते हैं और चाय के साथ भी खा सकते हैं ये बिल्कुल नहीं लगता कि लौकी का बना हुआ है और अब बनाते हैं लौकी की दूसरी डिश जिसके लिए मैंने कुछ खड़े मसाले एक चमच आयल में एट किये हैं जैसे कि तेजबता, लौंग, इलाइची और काली मिर्ज और जीरा इसको एट करने के बाद, भूनने के बाद मैंने प्याच, अद्रक, थोड़ा से लैसुन और हरी मिर्ज को भी इसके साथ भून लिया है इसे बहुत ज़्यदा नहीं भूनना है, बस थोड़ा इसा भूनना है और अब इसमें मैंने एक मीडियम साइज की टमाटर को चॉप करके भूना है साथ में इसमें टेस्ट के कॉर्डिंग नमक एट किया है और साथ से आठ काजू भी एट किया है, इने भी थोड़ी देर भून लेंगे और अब उससे ठंडा करके ग्राइंड करना है दोबारा पैन में एक जम्मच ओयल एट करिए और उसमें काश्मीरी मिर्च और हल्दी पाउडर को इस तरह से एट करके ग्राइंड किये हुए मसाले को इसमें एट कर दीजी और इसे चलाते हुए भून लीजी ये मसाला अल्रेडी पुना हुए है ये बहुत जल्दी पक जाता है देखिए काश्मीरी लाल मिर्च से इसमें कलर बहुत अच्छा आता है और अब इसमें मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच गरब मसाला एट किया है लौकी का जो पानी बच्चा था उसे भी एट किया है और साथ में बेशन भी जो बच्चा था उसे भी पानी डालके थोड़ा सा एट किया है इसकी ग्रेवी थोड़ी तिक ही रखनी है और जो pieces मैंने fry किये थी उनको इसमें इस तरह से add कर देंगे और आप लौकी इस तरह से बना के देखिए पनीर भी इसके आगे फेल हो जाएगा और ये बहुत tasty सबजी बनेगी जो लोग लौकी नहीं खाते हैं वो इसको दुबारा बनवा के खाएंगे अगर आपको मेरी ये डिश पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को लाइक करिए और शेयर करिए थैंक यू फॉर वाचिंग